अभी तक हम लोगों ने नोबेल प्राइज और भारत रत्न डिस्कस किया है। भारत रत्न किन किन राष्ट्रपति को कब कब मिला है ये भी डिस्कस किया है। साथ में उनके नाम को याद करने के लिए एक ट्रिक भी डिस्कस किया था, जिसके हेल्प से हम लोगों ने बहुत ही ईजिली उनके नाम को याद कर लिया था। और साथ में हम लोगों ने नोबेल प्राइज़ भारत के किन किन लोगों को कब मिला था और किस काम के लिए मिला था ये भी हम लोगों ने डिस्कस किया है। और साथ में उनके नाम को भी याद करने के लिए एक ट्रिक डिस्कस किया था, जिसके हेल्प से बहुत ही आसानी से उनके नाम याद हो गए थे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं भारत के प्रधानमंत्री जिन्हें भारत रत्न मिला है। So hello everyone and welcome to ARUNEKHA Study. Guys, आज हम static gk tricks series में भारत रत्न विजेता प्रधानमंत्री डिस्कस करने वाले हैं और इसको याद करने के लिए एक बहुत ही अच्छा सा ट्रिक भी देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे यूट्यूब चैनल का एक टेलीग्राम चैनल भी है, इंस्टा पेज भी है और साथ में फेसबुक पेज भी है। आप लोग इसे ज्वाइन कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ज्वाइन करना। और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या आप लोग इस इन प्लेटफॉर्म पे जाके ARUNEKHA Study सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले भारत रत्न के बारे में जान लेते हैं। प्रीवियस लेक्चर में मैंने बताया है भारत रत्न के बारे में, यहाँ पे ब्रीफ में बता देता हूँ। भारत रत्न भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है और भारत में चार मेजर अवार्ड हैं। सबसे ऊपर है भारत रत्न, उसके बाद है पद्म विभूषण, उसके बाद है पद्म भूषण और फिर है पद्मश्री। ये चार मेजर अवार्ड हैं। भारत रत्न का जो शेप होता है वो पीपल के पत्ते का शेप होता है और ये कांस्य का बना होता है। सामने के तरफ भारत रत्न उभरा हुआ लिखा मिलेगा और पीछे के तरफ अशोक स्तंभ के साथ सत्यमेव जयते लिखा हुआ मिलेगा। इसके आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि किन किन प्रधानमंत्री को भारत रत्न मिला है। तो सबसे पहले 1955 में भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को भारत रत्न मिला था। इनके बाद भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री को 1966 में भारत रत्न मिला। इनके बाद भारत के तीसरे और पांचवें प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को थे उन्हें मिला है। इसके बाद भारत के चौथे प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई को भारत रत्न मिला था और उन्हें मिला था उन्नीस सौ इक्यानवे में। उन्नीस सौ इक्यानवे में ही भारत रत्न भारत के छठे प्रधानमंत्री राजीव गांधी को भी मिला था। यहाँ तक ध्यान में अगर दिए होंगे आप लोग तो ये देखे होंगे कि भारत के पहले प्रधानमंत्री से लेके भारत के छठे प्रधानमंत्री तक जो भी पांच लोग थे उन्हें सबको भारत रत्न मिला है। इसके बाद 2015 में भारत के दसवें और तेरहवें प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को भारत रत्न मिला था। तो यहाँ तक आप लोग याद कर सकते हैं कि कुल छः लोगों को भारत रत्न मिला है। पहले से छठे प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जो भी पांच लोग बने उन्हें मिला है और उसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी जो कि भारत के दसवें और तेरहवें प्रधानमंत्री थे उन्हें भारत रत्न मिला है। तो एक तरीका वो हो गया याद करने का। दूसरा एक ट्रिक मैं बताता हूँ, आइए देखते हैं उस ट्रिक को भी। ट्रिक है, जब जवान और बहादुर इंद्र मरा तब राजीव बिहार में था। एक चीज़ मैं बता दूं, ट्रिक को एज ए ट्रिक ही लीजिएगा, ज़्यादा इसे सेंसनल या सेंसिटिव नहीं बनाइएगा इसे, ठीक है। आ, कोई ज़्यादा एक ट्रिक बस कुछ याद करने के लिए, समझने के लिए ही होता है, इसे कोई दूसरे मुद्दे में ना ले जाइएगा। चलिए फिर से मैं ट्रिक बोल देता हूँ। जब जवान और बहादुर इंद्र मरा तब राजीव बिहार में था। जवान से मतलब हो गया जवाहरलाल नेहरू, बहादुर से हो गया लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा से हो गया इंदिरा गांधी, मरा से मोरारजी देसाई, राजीव से हो गया राजीव गांधी और बिहार से हो गया अटल बिहारी वाजपेयी। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है आगे और वीडियो बनाने के लिए। और जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and thank you.